हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको नीम के पेड़ के बारे में बताऊँगा और उसके फ़ायदे। नीम भारतीय मूल का एक पर्णपाती वृक्ष है। यह सदियों से समीपवर्ती देशों Pakistan, Bangladesh, Nepal, Burma, Thailand, Indonesia, Sri Lanka आदि देशों में पाया जाता रहा है। लेकिन विगत लगभग डेढ़ सौ वर्षों में यह वृक्ष भारतीय उपमहाद्वीप की भौगोलिक सीमा को लांघकर अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण पूर्व एशिया, दक्षिण एवं मध्य अमेरिका तथा दक्षिणी प्रशांत द्वीप समूह के अनेक उष्ण और उप उष्ण कटिबंधीय देशों में भी पहुँच चुका है। इसका इसका वानस्पतिक नाम Azadirachta indica है। ना, नीम का वानस्पतिक नाम इसके संस्कृत भाषा के निम्ब से व्युत्पन्न है। वर्णन, नीम एक तेजी से बढ़ने वाला पर्णपाती पेड़ है जो लगभग 15 से 20 मीटर की ऊंचाई तक पहुँच सकता है और कभी-कभी 35 से 40 मीटर तक भी ऊँचा हो सकता है। नीम गंभीर सूखे में भी इसकी अधिकतर या लगभग सभी पत्तियाँ झड़ जाती हैं। इसकी शाखाओं का प्रसार व्यापक होता है। तना अपेक्षाकृत सीधा और छोटा होता है और व्यास में एक दशमलव दो मीटर तक पहुँच सकता है। इसकी छाल कठोर, विदरिक, दरारयुक्त या शल्कीय होती है। इसका रंग सफ़ेद, धूसर या लाल भूरा भी हो सकता है। रस तारू भूरा सफ़ेद और अंतःकाष्ठ लाल रंग का होता है, जो वायु के संपर्क में आने से लाल भूरे रंग में परिवर्तित हो जाता है। जड़ प्रणाली में एक मजबूत मुख्य मूसला जड़ और अच्छी तरह से विकसित पार्श्व जड़ें शामिल होती हैं। 20 से 40 सेंटीमीटर तक लंबी प्रत्यावर्ती पिच्छादार पत्तियाँ, जिनमें 20 से 31 तक गहरे रंग के पत्रक होते हैं, जिनकी लंबाई 3 से 8 सेंटीमीटर तक होती है। अग्रस्थ टर्मिनल पत्रक प्राय अनुपस्थित होता है। पर्णवृंत छोटा होता है। कोपलों का रंग थोड़ा बैंगनी या लालामी लिए होता है। परिपक्व पत्रकों का आकार आमतौर पर असीमित होता है और इनके किनारे दंतीय होते हैं। फूल सफ़ेद और सुगंधित होते हैं और लटकते हुए पुष्प गुच्छ जो लगभग 25 सेंटीमीटर तक लंबा होता है में सजे रहते हैं। इसका फल चिकना और गोलाकार से अंडाकार होता है और इसे नींबोली कहते हैं। फल का छिलका पतला, गूदा, रेशेदार, सफ़ेद पीले रंग का और स्वाद में कड़वा मीठा होता है। गूदे की मोटाई 0.3 से 0.5 सेंटीमीटर तक होती है। गुठली सफ़ेद और कठोर होती है, जिसमें एक या कभी-कभी दो से तीन बीज होते हैं, जिनका आवरण भूरे रंग का होता है। नीम के पेड़ों की व्यावसायिक खेती को लाभदायक नहीं माना जाता। मक्का के निकट तीर्थ यात्रियों के लिए आश्रय प्रदान करने के लिए लगभग पचास हजार नीम के पेड़ लगाए गए हैं।
नीम का पेड़ बहुत हद तक चीनी बेरी के पेड़ के समान दिखता है, जो एक बेहद जहरीला वृक्ष है। नीम का पेड़ सूखे प्रतिरोध के लिए विख्यात है। सामान्य रूप से यह उपशुष्क और कम नमी वाले क्षेत्रों में फलता है, जहाँ वार्षिक वर्षा 400 से 1200 मिलीमीटर के बीच होती है। यह उन क्षेत्रों में भी फल दे सकता है जहाँ वार्षिक वर्षा 400 मीटर से कम होती है, पर उस स्थिति में उसका अस्तित्व भूमिगत जल के स्तर पर निर्भर रहता है। नीम कई अलग अलग प्रकार की मिट्टी में विकसित हो सकता है, लेकिन इसके लिए गहरी और रेतीली मिट्टी जहाँ का पानी का निकास अच्छा हो, सबसे अच्छी रहती है। यह उष्णकटिबंधीय और उप उष्णकटिबंधीय जलवायु में फलने वाला वृक्ष है और यह 22 से 32 सेंटीग्रेड के बीच का औसत वार्षिक तापमान सहन कर सकता है। यह बहुत उच्च तापमान को तो बर्दाश्त कर सकता है, पर 4 डिग्री सेल्सियस से नीचे के तापमान में मुरझा जाता है। नीम एक जीवनदायी वृक्ष है, विशेषकर तटीय दक्षिणी जिलों के लिए। यह सूखे से प्रभावित क्षेत्रों में कुछ छाया देने वाले वृक्षों में से एक है। यह एक नाजुक पेड़ नहीं है और किसी भी प्रकार के पानी, मीठा या खारे में भी जीवित रह सकता है। तमिलनाडु में यह वृक्ष बहुत आम है और इसको सड़कों के किनारे एक छायादार पेड़ के रूप में उगाया जाता है। इसके अलावा लोग अपने आँगन में भी यह पेड़ उगाते हैं। शिवकाशी जैसे बहुत शुष्क क्षेत्रों में इन पेड़ों को भूमि के बड़े हिस्से में लगाया गया है और इनकी छाया में आतिशबाजी बनाने के कारखाने का काम करते हैं। नीम एक बहुत ही अच्छी वनस्पति है जो कि भारतीय पर्यावरण के अनुकूल है और भारत में बहुतायत में पाया जाता है। आयुर्वेद में नीम को बहुत ही उपयोगी पेड़ माना गया है। इसका स्वाद तो कड़वा होता है, लेकिन इसके फायदे अनेक और प्रभावशाली होते हैं। उपयोग नंबर एक, नीम की छाल का लेप सभी प्रकार के चर्म रोगों और घावों के निवारण में सहायक है। नंबर दो, नीम की दातुन करने से दांत और मसूड़े स्वस्थ रहते हैं। नंबर तीन, नीम की पत्तियाँ चबाने से रक्त शोधन होता है और त्वचा विकार त्वचा विकार दूर होते हैं। यह खास तौर से चेचक के उपचार में सहायक है और उसके विषाणु को फैला, फैलने न देने में सहायक है। नींबोली और उसकी पत्तियों से निकाले गए तेल से मालिश की जाए तो शरीर के लिए अच्छा रहता है। नंबर छः, नीम के द्वारा बना गया लेप बालों में लगाने से बाल स्वस्थ रहते हैं और कम झड़ते हैं। नंबर सात, नीम की पत्तियों के रस को आंखों में डालने से आंख आने की बीमारी में लाभ मिलता है। नंबर आठ, नीम की पत्तियों के रस शहद को दो एक के अनुपात में पीने से पीलिए में फायदा होता है और इसको कान में डालने से कान के विकार दूर होते हैं।
नंबर नौ, नीम के तेल की पाँच से दस बूंदों को सोते समय दूध में डालकर पीने से ज़्यादा पसीना आना और जलन से संबंधित विकारों में फ़ायदा होता है। नंबर दस, नीम के बीजों के चूर्ण को खाली पेट गुनगुने पानी के साथ लेने से बवासीर में काफ़ी फ़ायदा होता है। औषधि, नीम घनवटी नामक आयुर्वेद में औषधि है जो इसके पेड़ से निकाली जाती है। इसका मुख्य घटक नीम घन सत होता है। यह मधुमेह में अत्यधिक लाभकारी है। इसका प्रयोग शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए किया जाता है। यह आयुर्वेद में एक प्रकार की औषधि है जो कि नीम के पेड़ से निकाली जाती है। नीम की पाती खाने से मुंह की बदबू, दाढ़ दर्द, दांत खुलना, शरीर के अंदर के हानिकारक बैक्टीरिया, कैंसर की बीमारी, खून साफ करना, जीभ से स्वाद, चर्म रोग, आंख ना आना, आलस ना आना, शरीर में ऊर्जा का बने रहना, कफ कोल्ड ना होना, शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने जैसे सैकड़ों हजारों फायदे हमें नीम की पाती खाने से मिलते हैं। मुख्य लाभ, यह मधुमेह में अत्यंत लाभकारी है। इसका प्रयोग शरीर को रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए किया जाता है। यह जीवाणुनाशक, रक्त शोधक एवं त्वचा विकारों में गुणकारी है। यह बुखार में भी लाभकारी है। नीम त्वचा के औषधीय कार्यों में उपयोग की जाती है। नीम के उपयोग से त्वचा की चेचक जैसी भयंकर बीमारियां नहीं होती और इससे रक्त शुद्ध होता है। नीम स्वास्थ्यवर्धक एवं आरोग्यता प्रदान करने वाला है। यह सभी प्रकार की व्याधियों को हरने वाला है। इसे मृत्यु का सॉरी मृत्यु लोक का कल्पवृक्ष कहा जाता है। चर्म रोग में इसका विशेष महत्व है। भारत में नीम का उपयोग एक औषधि के रूप में किया जाता है। आज के समय में बहुत सी एलोपैथिक दवाइयाँ नीम की पत्ती व उसकी छाल से बनती हैं। नीम के पेड़ की हर अंग फायदेमंद होता है। बहुत सी बीमारियों का उपचार इससे किया जाता है। भारत में नीम का पेड़ घर में लगाना शुभ माना जाता है। नीम का स्वाद कड़वा होता है, लेकिन नीम जितनी कड़वी होती है उतनी फायदे वाली होती है। भारत में नीम का उपयोग एक औषधि के रूप में किया जाता है। आज के समय में बहुत सी एलोपैथिक दवाइयाँ नीम की पत्ती व उसकी छाल से बनती हैं। नीम के पेड़ के हर अंग फायदेमंद होते हैं। बहुत सी बीमारी का उपचार इससे किया जाता है। भारत में नीम का पेड़ घर में लगाना शुभ माना जाता है। नीम स्वाद में कड़वा होता है, लेकिन नीम जितनी कड़वी होती है उतनी फ़ायदेमंद होती है। यहाँ हम आपको नीम के गुण और उसके लाभ के बारे में बता रहे हैं, जिसे आप घर में ही उपयोग कर बहुत सारी बीमारी का उपचार कर सकते हैं। इसलिए हर व्यक्ति को अपने घर में या आसपास या किसी और जगह जीवन में एक नीम का वृक्ष ज़रूर लगाना चाहिए, उसकी रक्षा करनी चाहिए, उसको पानी देते रहना चाहिए जब तक कि वो।